दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान की मशूर एक्ट्रेस इक्रा अजीज, इक्रा अजीज को तो आप जानते ही होंगे आपने सुनो चंदा सीरियल में देखा होगा तो इस वीडियो में हम इक्रा अजीज के लाइफस्टाइल या बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब करें चलिए वीडियो शुरू करते हैं इक्रा अजीज की परवरिश 24 नवंबर 1997 को पाकिस्तान के शहर कराची में हुई. या 2023 के हिसाब से ये 26 साल की होगी. दोस्त इक्रा अजीज एक मिडल क्लास फैमिली से रिलेशन करती है या जब ये छोटी थी तो इनके वालित का इंटेकल होगा था. इनकी मा ने इनको बहुत मेहंत या मुश्किल से पला है. इनकी मा पाकिस्तान में कार चलती थी जिसका इनका घर चलता है था. वो पाकिस्तान की पहली ओर थी जो कार ड्राइब करके पैसे कमाती थी. दोस्तों बात करें इकरा की क्वालिफिकेशन की तो जानने स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद कॉलेज में एड्मिशन लिया जहां से ये बीकॉम क्रिही थी लेकिन बीच में उन्हें पर हाई कॉड या एक्टिंग पर फोकस करने लगी लेकिन इनकी मा का कहना था के जब टीके तुम पर है पूरा नहीं कर लेटी तब तक तुम एक्टिंग में कदम नहीं रख सकती लेकिन इनकी भेने इनहें बहुत सपोर्ट किया या इसी डोरन इन्हों 14 साल की उमर में इंडिस्ट्री में कदम रख लिया अब बैट करते हैं इक्रा अजीज के करियर के नंगे में दोस्तों इक्रा ने अपने करियर का आगास साइटरस टैलेंट एजनसी से किया इन्होंने करियर के शुरू में के एड्स या ब्रांड्स के साथ काम किया एड्स में काम करते वक्त हम टीवी के सहल निर्माता मुमिना दुरैट की नजर इक्रा अजीज या परी या इक्रा को एक रोल ओफर काडिया या फिर इक्राने 2014 में हम टीवी के सीरियल किसी अपना कहा में काम किया या फिर 2015 में मुख्य भूमिका के तोर पर इक्राने मुकद्दर सपनों में काम किया या फिर इसके बुरा इक्रा ने मोल, सोच ना खातिर, दीवाना, किसी चाहू जैसे सीरियल में काम किया दोस्तों, 2016 में इक्रा ने पाकिस्तान के मशूर अभिनेता शहजाद शेक के साथ छोटी सी जिन्दगी सीरियल में काम किया जिसमें दोनों का ओन स्क्रीन केमिस्ट्री लोगों ने काफी पसंद किया जिसके चलते ये बेस्ट ओन स्क्रीन कपल के लिए नॉमिनेट भी हुई या इक्रा को धीरे धीरे पहचान मिल गई दोस्तों पाने के सीरियल्स में काम किया है जैसे गुस्ताख इश्क, खामोशी या कुर्बान में इसका इलावा इनफोन 2018 में राज़ा करदी में काम किया लेकिन इनके करियर में चार चांद तब लगे जब में 2018 में सुनो चंदा सीरियल आया जिसमें इनों फरहान सईद के साथ काम किया या सीरियल में इकरा अजीज या फरहान सईद यानि अरसल या आजिया की ओन स्क्रीन केमिस्ट्री हिट होगी या लोगों ने काफी पसंद भी किया अब चलो इकरा अजीज के घर में नंगे बल्ले बाजी करते हैं तो दोस्त मैं आपको बता दूं कि इकरा अजीज अपने पती के साथ कराची में रहती है उनके कार कलेक्शन की शर्थ है कि दोस्त इकरा के पास होंडा सिविक 1.5 RS तर्बो है जिसकी कीमत लगभग 46 लाख रुपए है इकरा अजीज की नंगे सैलरी पर लगा देते हैं दाव तो दोस्तों में इकरा अजीज एक एपिसोर करने के 80,000 चार्ज करती है दोस्तों उनकी नेटवर्थ करीब 15 करोड रुपए है दोस्तों वीडियो को लाइक करें आई हो तो वीडियो को करदन लाइक अगले वीडियो में मिलते हैं अल्ला हाफिस